हालो फैंज मैं आपके सामने आज द्रमेंद्रा मैं आपके सामने वोडन आइटम्स को लेमिनेशन कैसे किया जाता है वो मैं आपको बताता हूं आज वोडन आइटम्स को लेमिनेशन इस वज़े से किया जाता है कि उन पे डैस्ट वगरा वो गंदे गंद की वगरा ना लगे और उसेफ रहे उनकी पॉलिस वगरह न उड़े तो शोरूम में mostly ज़्यादा तरिश्ट प्रकार का आइटम रखे जाते हैं हैंडिग्राफ्ट का आइटम में काफी आइटम और भी होते हैं जैसे वूड़न आइटम हैं या और कुछ आइटम हैं वह गंदे हो जाते हैं उनके लिए हम एक आसान तरीका डूंडा है वह है लेमिनेशन लेमिनेशन से वूड़न आइटम हो या और कोई आइटम हो जिन पर लेमिनेशन करके उनको डश्ट और गंद की से बचाया जा सकता है अब आज आपके सामने बताता हूं कि लेमिनेशन करने के लिए किस-किस मसीनों की हो किस टाइब की चीजों की जुरत पड़ती है तो बताता हूं आपको कैसे की जाती है लेमिनेशन का हाती है कोई बड़ा हाती नहीं है इसके लेमिनेशन कैसे होती है मैं आपको बताता हू देखिए यह देखिए ठीके दोस्तों अब मैं इसको इसकात लेता हूं क्योंकि इसकी लांबाई ज्यादा बड़ी नहीं है तो यह देखिए अब पने यहागी यह देखिए इसमें आपको डाल लेते हैं इसको इसकी स्लाइप इसकी हुआखे नियुक्त आप सकता हूँ अब इसके स्कौने भी अपने को कातने हैं जिससे यह पालके की प्रेस्टेज इकल जाए ज्यादा बड़ी नहीं कि इसमें का काम हो चुका है यह मसीन का काम हो क्या है यह देखिए अब इसकी स्रिंग करना इस गरम भावा की इस मसीन से देखिए कि एक अब जी देकर सब्सक्राइब करें का इसमें को जाएगो अब इसमें करें आइटम को कि भी आइटम को जाएगे डिए प्रेज़र आप ए कि अज़रे इसमेंकि करेंआभा इसमें तुग अगरम हवा से इस सब चीजे हैं बीडीरी देरी आध उसक वासार जहां इसना इसना यह हो कि देखना है कि अब तेखिर स्थाम रसिम से तरही हो इसना जेंड गाव मेंकुट टैप हो गें इडिकी दूस्तो इडिकी आपके सामने आए इसंची दे広फी फ्यास्टी रहेका है इसी देखियर ऊचे कंच कोईबी आईटम कोई भी आइटम हुआ लकडी का या और कुछ यह बिल्कुल खूदसर दिखने लगता है और यह कोई भी आदमी पर्चेश करने वाला होता है तो इसको अटक्ट करता है बिल्कूई क्योंकि यह डस्ट बगरा कुछ नहीं होता इसको अपन बिना लेमिनेशन उतारे रख सकते हैं क्योंकि यह बिल्कूई पर्फेक्ट और सुन्दर दिखता है देखिए और इसमें अपन अलग लग किसी भी आइटम पे अपन लेमिनेशन कर सकते हैं यह देखिए इसमें इसा नहीं है यह सिंपल वे कैसा भी आइटम हो सब पे अपन लेमिनेशन कर सकते हैं यह देखि का यह ले में से नहीं से आया कि खराब भी नहीं होता है दोस्तों मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज सब्सक्राइबर करना ना भूलें थैंक्यू सो मच